आज मैं आपको बताऊंगी कि Laddu Gopal Ji के लिए गरम बिछोना कैसे बनाएं। सबसे पहले तो हम कोई सा भी आसन हो, छोटा हो बड़ा हो, उसका साइज़ कैसे लेना है ये मैं आपको बताती हूँ। ये इसकी चौड़ाई है। चौड़ाई जो है इसकी है 7.5 सेंटीमीटर और जो इसकी लंबाई अगर देखें तो लंबाई है इसकी 6.5 सेंटीमीटर। तो आप इस तरह से जो साइज़ है वो आप ले लीजिए। आप चाहें तो इंचीज़ में ले सकते हैं या फिर सेंटीमीटर में ले सकते हैं। अब यहाँ पर ऊन लिया है, जैसा ऊन है वैसी क्रोशिया है, यानी कि ऊन पतला है तो हमें पतला क्रोशिया यूज़ करना है, अगर ऊन मोटा है तो मोटा क्रोशिया इस्तेमाल करना है। सबसे पहले ऊन का एक फंदा तैयार करेंगे। बहुत ही आसानी से ये फंदा तैयार हो जाता है। इसके अंदर क्रोशिया डालेंगे। अब यहाँ पतली ऊन है तो मैंने पतला क्रोशिया इस्तेमाल किया है। और अब एक फंदा हमने तैयार कर लिया है और दूसरे फंदा हम क्रोशिया पर ऊन से लपेट कर बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमने लिया और ये फंदा बन गया हमारा। तो अब इस तरह से हम पूरी चेन कंप्लीट कर लेंगे। अब जिन लोगों को ये क्रोशिया चलाने नहीं आता तो वो चेन बनाने की प्रैक्टिस करें, ज़्यादा से ज़्यादा चेन बनाएं, फिर उसके बाद उनका हाथ सेट हो जाएगा और क्रोशिया चलाने में बहुत आसान लगेगा। अब जितनी चेन डाली है मैं काउंटिंग नहीं बता रही, क्योंकि अगर मोटा ऊन होते हैं तो ये चेन कम डलती है, पतली ऊन होती है तो चेन ज़्यादा डलती है। तो इसको आप इंची टेप पर या स्केल पे रखकर इस तरह से नाप लीजिए। 6.5 सेंटीमीटर ये आ रहा है हमारा। अब मैं इसी को ही आगे बढ़ाकर कंटिन्यू करूँगी। ये इसकी चौड़ाई है। तो अब इसके बाद देखिए जो लास्ट वाला फंदा है वहाँ पर मैंने सेफ्टी पिन लगा दिया है। ये वाला जो सेफ्टी पिन होता है ख़ास तौर से क्रोशिया और हमारी knitting में इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर अब नेक्स्ट काम करना है कि अब हमें दो चेन लेनी है, एक दो, दो चेन लिए और जहाँ पे हमने सेफ्टी पिन लगाई थी उसके अंदर से इस तरह से फंदा लेते हुए डालेंगे और फिर पीछे से एक फंदा लेंगे, फिर इस तरह से तीन हो गए ये। अब एक बार और लेंगे और ये तीनों को एक कर दिया। ये हाफ क्रोशिया होता है। और इसके बाद इसी तरह से मैं इस लाइन को कंप्लीट कर लूँगी। बनाना बहुत आसान है। और ये देखिए एक फंदा पहले से ही है और एक और लिया, फिर इसमें से डालते हुए एक और बनाया और ये लास्ट में तीन का एक कर दिया। बिल्कुल साथ वाली चेन में से मैंने लिया इसको, क्रोशिया को डाला, पीछे से ऊन से फंदा बनाया, फिर तीन का एक कर दिया। अब इसी तरह से मैंने पूरी लाइन को कंप्लीट कर लिया है। लास्ट में ये जो एक फंदा बचा है, अब यहाँ पर दो चेन डालूंगी।
1 2, दो चेन डालने के बाद इन दो चेनों को छोड़ते हुए जो नेक्स्ट चेन होगी उसके अंदर हम इस तरह से पहले से एक फंदा लेंगे, इसके बीच में डालेंगे और ये देखिए जितनी चेन हम लास्ट में लेते हैं उतनी चेन छोड़ के नेक्स्ट वाले पे हम उसको डाल देते हैं। तो इससे क्या है कि एक जो फंदे बढ़ते नहीं हैं और इसमें एक सफाई रहती है। जब भी हम किसी भी तरह की पट्टी बनाते हैं तो हमें इसी तरह से बनाना होता है, चाहे बड़ा स्वेटर हो या छोटा कुछ भी बनाएं हम। जब हमें सीधी सीधी पट्टी बनानी होती है तो हम इसी तरह से बनाते हैं। लास्ट में जो फंदा होता है, जैसे ये है एक चेन, दो चेन, अब इसे पलट लेंगे। अब इसमें जो पहली वाली चेन होती है उसको छोड़ते हुए सेकंड वाली चेन में डाल देंगे। सिंपल तरीका ये है कि जितनी भी आपने चेन एक्स्ट्रा डाली है उनको छोड़ते हुए नेक्स्ट वाली चेन में आप फंदा ले लें। यहाँ पर मैंने पूरा कंप्लीट किया है। अब आप जितना चाहें उतने साइज़ बढ़ा सकते हैं। अब थोड़ा सा और बनाना है मुझे, तो यहाँ से देखिए ये मेरा पूरा कंप्लीट है साइज़। आप साइडों में देख रहे हैं उबड़ खाबड़ से आ रहे हैं, मतलब सिमेट्री नहीं है। सिमेट्री बनाने के लिए क्या करना है हमको, ये देखिए इस तरह से हमें सिंगल स्टिच इस्तेमाल करना है। सिंगल स्टिच को इस्तेमाल करने के लिए इस तरह से हमें फंदा डालना है, फंदा बनाना है और ये दो का एक कर देना है। अब आप फिर से देख लीजिए, यहाँ बीच में मैंने लिया, ये निकाला, इसमें से इस तरह से पूरी साइड को मैं कंप्लीट कर लूँगी। अब यहाँ पे ना तो ज़्यादा फंदा लेना है और ना ही कम फंदे लेने हैं, यानी कि जो हम स्टिच बना रहे हैं ना तो फालतू बनाने हैं ना ही कम करने हैं। अगर फालतू बनाएंगे तो झोल आ जाएगा और कम करेंगे तो जो हमारा मैट है जो हम बना रहे हैं Laddu Gopal Ji के लिए ये सिकुड़ जाएगा। अब लास्ट में हमें दो चेन लेनी है और एक एक दो दो दूसरे वाले में हमें इस तरह से डालना है और सिंगल स्टिच कर देना है। और फिर दो चेन लेनी है, एक दो, एक को बीच वाले को छोड़ते हुए नेक्स्ट वाले में हमें डालना है। इससे जो हम लटकन बनाएंगे ये डालने में आसानी रहेगी। एक चेन, दो चेन, एक दो। बनाना बहुत आसान है। शुरू शुरू में थोड़े से जिन लोगों को क्रोशे चलाने नहीं आता है उन्हें दिक्कत हो सकती है, लेकिन जो मैंने बताया शुरू में ही कि अगर आप चेन बनाने की प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ये बिल्कुल भी आपको मुश्किल नहीं लगेगा और आप बड़े से बड़ा जो मैट भी बना सकते हैं और Laddu Gopal Ji के फ्रॉक ड्रेस और भी जो भी चीज़ें हैं वो बड़े आसानी से आप बना लेंगे। आप देख रहे हैं ना बीच बीच में स्पेस आ रहा है और फिर वो चेन आ रही है। तो इस तरह से मैंने इस लाइन को भी कंप्लीट कर लिया है।
अभी जो लास्ट में हमने शुरू शुरू में जो ऊन था वो हमने छोड़ दिया था, तो उसको हम इसी के नीचे ले लेंगे और एक्स्ट्रा को काट देंगे। 4-6 स्टेप करने के बाद आप इसको कट कर दीजिए एक्स्ट्रा धागे को। अब इसी तरह से मैं पूरे लाइन को कंप्लीट कर लूँगी। यहाँ पर फिर से देखिए साइड है, ये साइड पर हम क्या करेंगे, जो साइड में हमें लटकन लगानी है, 2 चेन और बनाएंगे 1 2, इस तरह से छोड़ते हुए इसको कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ पे पक्का कर देंगे, इसे कट कर देंगे और इसे कट कर देंगे और ऊन को खींच लेंगे। अब आप देखिए चारों तरफ से बेहद फिनिशिंग इसमें नज़र आ रही होगी आपको, अब कहीं से भी उबड़ खाबड़ नहीं नज़र आ रहा। अब इस तरह से हमें लेनी है ऊन, ऊन को डबल करके देख लें हमें कितनी बड़ी हमें यहाँ पर इसकी लटकन बनानी है। इतनी बड़ी आप ले लीजिए, डबल कर लेंगे हम इसको। सबको आप एक साथ काट लीजिए बराबर बराबर। ये देखिए मैंने बहुत सारे काट लिए। अब एक ऊन लेंगे इसमें से, इसको इस तरह से डबल करेंगे और जो हमने जाली सी बनाई थी उसमें इस तरह से डाल के करुषा की सहायता से ऊन को ऐसे डबल करके इसमें से निकाल देंगे और ये चारों ऊनों को एक साथ निकाल देंगे। अब इस तरह से मैट के साइड में लटकन बन जाएगी। पूरी लाइन को हम इसी तरह से कंप्लीट करना है। एक बार फिर देख लीजिए, ऊन को कीजिए डबल, डबल कीजिए, ट्रिपल कीजिए, जितना मोटा आप रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप कर लीजिए इसको। और फिर सारे को एक साथ आपको इसमें से निकाल देना है। ये देखिए इस तरह से नॉट बन जाएगी। यहाँ पर दोनों तरफ से मैंने कंप्लीट कर दी है। अब एक्स्ट्रा लंबाई को हम काट देंगे। तो बताइए कैसा लग रहा है ये। आप भी अपने Laddu Gopal Ji के लिए गरम बिछोना ज़रूर बनाएं। देखने में सुंदर है, बहुत ही इजी है, ट्राई ज़रूर करना। अगली वीडियो पर फिर मिलती हूँ किसी नए Craft के साथ।